दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि north korea में kim jong un के साथ गद्दारी करने वाले को भूखे कुत्तों के आगे डाल दिया जाता है? और क्या आपको पता है कि north korea में 8 जुलाई के दिन अगर कोई हंसते हुए नजर आ जाए तो इसे मौत के घाट उतार देते हैं। प्लस अगर इस मुल्क में कोई हॉलीवुड या बाहर की मूवीज देखता हुआ पकड़ा जाए तो 6 शूटर्स गोलियों से उसे छलनी कर देते हैं। वेल, आज की इस वीडियो में मैं आपको north korea में दी जाने वाली सबसे भयानक तरीन सजाओं के बारे में बताऊंगा। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। Death by squad. दोस्तों, ये वाकया 2022 का है। north korea के रहने वाले दो लड़के अपने शहर में साउथ कोरियन मूवीज की कॉपीज बनाकर बेचा करते थे। हालांकि north korea में सिर्फ साउथ कोरियन मूवीज ही नहीं बल्कि दुनिया के किसी भी मुल्क की मूवीज को देखना और इवन बेचना भी बैन है। अगर कोई ऐसा करते हुए पकड़ा जाए तो इसे मौत की सजा दी जाती है। इन दोनों यंग लड़कों के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला पेश आया था। जब ये दोनों लड़के साउथ कोरियन मूवीज बेचते हुए पकड़े गए तो पुलिस ने इन्हें अरेस्ट कर लिया। लेकिन ये क्राइम इतना संगीन माना जाता है कि फॉरेन मूवीज देखने और बेचने वालों को दर्दनाक मौत दी जाती है। इन दोनों लड़कों की उम्र सिर्फ 16 और 17 साल थी, पर इसके बावजूद इन्हें एक दरख्त के साथ बांध दिया गया और 6 शूटर्स की एक टीम ने इन्हें गोलियों से छलनी कर दिया। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि आप बिलीव नहीं करेंगे कि पुलिस ने इन्हें मारने के बाद इन बच्चों की लाशों को भूखे कुत्तों के आगे डाल दिया ताकि वो इन्हें नोच कर खा जाएं। वेल, इस छोटे से जुर्म के लिए इतनी भयानक सजा दुनिया में और कोई नहीं हो सकती। डॉग पनिशमेंट। दोस्तों, अप्रैल 2019 में north korea का लीडर kim jong un अपने ऑफिशियल्स के साथ अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात करने के लिए गया हुआ था। जब किम जोंग वहां से वापस आया तो इसे अपने 4 गवर्नमेंट ऑफिशियल्स पर शक हो गया। इसे लग रहा था कि इन्होंने इसके और north korea के बारे में कोई सेंसिटिव इंफॉर्मेशन अमेरिकन ऑफिशियल्स को सेल की है। लिहाजा किम ने इन चारों को मारने का हुक्म दे दिया और इन्हें जिस तरीके से मारा गया इसे सुनकर किसी के भी होश उड़ जाएंगे। किम जोंग ने हुक्म दिया कि इन चारों को पहले गोलियों से छलनी किया जाए और इनकी लाशों को भूखे कुत्तों के आगे डाल दिया जाए ताकि वो इन्हें नोच नोच कर खा जाएं। और फिर ऐसा ही किया गया। इन चारों को पहले एक स्क्वाड ने गोलियों से छलनी किया और जब ये मर गए तो इनकी लाशें भूखे कुत्तों को खिला दी गईं। लेकिन ये डॉग पनिशमेंट सिर्फ पब्लिक के लिए ही मखसूस नहीं है, बल्कि 2013 में kim jong un के अंकल जैन सेंग टाकी को भी सेम इसी तरह पहले शूट किया गया और फिर इसकी डेड बॉडी को कुत्तों के आगे डाल दिया गया। असल में इसके अंकल पर गद्दारी का इल्जाम था क्योंकि kim jong un को लगता था कि इसका अंकल इसका वफादार नहीं है, इसलिए इस जल्लाद ने अपने अंकल को भी भूखे कुत्तों को खिला दिया। ये रियली अनबिलीवेबल है। Death by anti aircraft gun. दोस्तों, 2015 में किम जोंग north korea के अंदर किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में स्पीच दे रहा था। स्पीच के दौरान इसके एक फौजी जनरल की गलती से आंख लग गई और वो बेचारा सो गया। किम जोंग को इसकी ये हरकत इतनी बुरी लगी कि इसने इस जनरल को एंटी एयरक्राफ्ट गन से मारने का ऑर्डर दे दिया। असल में एंटी एयरक्राफ्ट गन एक ऐसी वेपन है जो कि आसमान में उड़ने वाले प्लेन को भी तबाह कर सकती है। इवन ये गन इतनी खतरनाक होती है कि गोलियों से ही पूरे का पूरा प्लेन तबाह कर सकती है।
किम जॉन ने इस फौजी जनरल को इस गन से मारने का हुक्म दे दिया ताकि सिर्फ northkorea की पब्लिक ही नहीं बल्कि बड़ी पोस्ट पर बैठे हुए लोगों के दिलों में भी इसका खौफ पैदा हो जाए और वो कभी भी किम जॉन की शान में गुस्ताखी करने की सोच भी ना सकें। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि 2016 में northkorea के एग्रीकल्चर मिनिस्टर जिसका नाम हुआन मिन था और एजुकेशन मिनिस्टर जिसका नाम री यंग जिन था, इनको भी kim jong un के कहने पर इसी गन के सामने खड़ा करके शूट करने का ऑर्डर दिया गया। असल में ये दोनों मिनिस्टर किसी करप्शन में मुलव्वस थे, लिहाजा इन्हें न सिर्फ मुल्क का बल्कि kim jong un का भी गद्दार करार दे दिया गया। और बिलीव करना मुश्किल है कि प्लेन को तबाह करने वाली मशीन गन इन लोगों पर चलाकर इनके टुकड़े टुकड़े कर दिए गए। ये सच में किसी नाइटमेयर से कम नहीं है। Public execution. दोस्तों आप में से बहुत से लोग पब्लिक पनिशमेंट के बारे में जानते होंगे। पुराने जमाने में जुर्म करने वाले फर्द को ऐन बाजार में लोगों के सामने खड़ा करके इसे मौत के घाट उतारा जाता था ताकि लोग इसे इबरत हासिल कर सकें। लेकिन आपको जानकर हैरानगी होगी कि northkorea के अंदर आज भी ये रूल मौजूद है। अगर northkorea का कोई भी शख्स गलती से भी kim jong un की डिसरिस्पेक्ट करे, इसके खिलाफ बात करे, मुल्क से भागने की कोशिश करे, किसी रूल को तोड़े या फिर छोटी मोटी चोरी ही क्यों ना करे, पुलिस इसे फौरन अरेस्ट कर लेती है और फिर इसे पब्लिकली एक्सिक्यूट किया जाता है। इस सजा का तरीका यह है कि पहले पूरे शहर को जमा किया जाता है, फिर मुजरिम को शहर के चौक में लाकर खड़ा कर देते हैं और इसे सबके सामने फांसी की सजा दी जाती है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि मुजरिम के पूरे खानदान को भी बुलाया जाता है और इन्हें इसके करीब लाकर खड़ा कर दिया जाता है ताकि वो सब इसे मरते हुए देख सकें। अगर इसके खानदान का एक भी फर्द ना आए तो इसे भी मुजरिम करार दिया जाता है। इसलिए सारी फैमिली मुजरिम की मौत का मंजर देखने के लिए आती है और इसे अपनी आंखों से मौत के घाट उतरते हुए देखती है। वेल, इससे जुर्म करने वाला शख्स तो मरता ही होगा, लेकिन जस्ट इमेजिन कि इसके घर वालों और बच्चों पर क्या गुजरती होगी। ये पनिशमेंट वाकई में बहुत भयानक है। पनिशमेंट फॉर स्माइलिंग। दोस्तों अगर स्माइलिंग की बात की जाए तो ये एक ऐसी चीज़ है जो इंसान का स्ट्रेस दूर करती है और इससे खुश रखती है। लेकिन आपको जानकर हैरानगी होगी कि northkorea में लोग अपनी मर्जी से स्माइल भी नहीं कर सकते। असल में northkorea के अंदर 8 जुलाई का एक मखसूस दिन है जिसमें स्माइल करना सख्ती से बैन है। दरअसल 8 जुलाई 1994 को किम जॉन के दादा किम इल सुन की डेथ हुई थी और किम इल न सिर्फ किम ऑन का ग्रैंडफादर था बल्कि northkorea का फाउंडर भी था। इसलिए इसकी मौत वाले दिन हंसने पर मुकम्मल पाबंदी होती है। इस दिन पूरे northkorea में ना तो कोई बंदा किसी किस्म की सेलिब्रेशन कर सकता है, ना ही च्युइंगम खा सकता है और ना ही उस दिन कोई ऊंची आवाज में बात कर सकता है। अगर गलती से भी पुलिस वाले ने किसी को हंसते हुए देख लिया तो इसे जेल में बंद कर देते हैं और इतनी सख्त सजाएं दी जाती हैं कि इसकी नस्लें भी याद रखेंगी। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि एक दफा कुछ लोगों को पुलिस ने 8 जुलाई वाले दिन हंसते हुए देख लिया था और इन्हें अरेस्ट करके सजाए मौत दी गई थी। इवन बाज दफा तो ये अफसोस वाला दिन 11-11 दिन तक लगातार चलता है और इस दौरान किसी को भी हंसने की इजाजत नहीं होती। ये रियली अनबिलीवेबल है। पनिशमेंट इन क्वालिसू प्रिजन। दोस्तों 29 दिसंबर 2015 को अमेरिका में रहने वाला एक स्टूडेंट जिसका नाम ऑटो वाम्बियर था, वो northkorea में विजिट करने के लिए गया। तीन दिन ये northkorea की एक होटल में रहा और 2 जनवरी 2016 को जब ये अमेरिका वापस आने लगा तो जिस होटल में ये रह रहा था इसने वहां से एक पोस्टर चोरी कर लिया। वो इसे अपने साथ अमेरिका लेकर जाना चाहता था, लेकिन इसे होटल के सीसीटीवी कैमरे में देख लिया गया और पुलिस ने इसे अरेस्ट कर लिया। इस पर जासूस होने का इल्जाम लगाया गया और इसे क्वालिसू जेल में डाल दिया गया। आपको बताता चलूं कि क्वालिसू जेल कोई आम जेल नहीं है, बल्कि northkorea की सबसे खतरनाक तरीन प्रिजन में से एक है। इसके अंदर एक लाख बीस हजार कैदी मौजूद हैं। इस जेल में मुजरिमों को बहुत ही भयानक ज़हनी और जिस्मानी सजाएं दी जाती हैं और इन्हें इतना टॉर्चर किया जाता है कि वो सजा पूरी होने से पहले ही मर जाते हैं। ऑटो को भी इसी जेल में तीन महीने तक रखकर इसी तरह सजाएं दी गई थी, लेकिन अमेरिका के बहुत ज्यादा जोर डालने पर मार्च 2016 में ऑटो को रिहा करके अमेरिका भेज दिया गया। लेकिन आप बिलीव नहीं करेंगे कि इस बेचारे पर जेल के अंदर इतने जुल्म किए गए कि जेल से अमेरिका वापस आने के सिर्फ छह दिन बाद ही इसकी डेथ हो गई थी। पर इससे भी शॉकिंग बात यह है कि northkorea की गवर्नमेंट ये बात मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि इनके मुल्क में कोई ऐसी जेल भी मौजूद है। पर सैटेलाइट इमेजेस और ऑटो वार्मबियर की स्टेटमेंट से पता चलता है कि ये जेल किसी जहन्नम से कम नहीं है। पनिशमेंट फॉर नॉट वोटिंग। दोस्तों वैसे तो ये बात सुनने में ही अजीब लगती है कि northkorea के अंदर इलेक्शंस भी होते होंगे, क्योंकि पूरी दुनिया जानती है कि northkorea पर kim jong un और इसकी आने वाली सारी नस्लों ने ही हुकूमत करनी है। लेकिन इसके बावजूद वहां की गवर्नमेंट इलेक्शंस करवाती है। पब्लिक को मजबूरन kim jong un को ही वोट देना पड़ता है, क्योंकि इनके पास इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं होता। आपको जानकर हैरानगी होगी कि northkorea में वोट देना इतना ही जरूरी है जितना कि सांस लेना। चाहे कोई शख्स मर भी रहा हो तब भी इसे किम जोंग को वोट देने के लिए आना ही पड़ता है। अगर गलती से भी किसी शख्स से वोट मिस हो जाता है तो इसे मुल्क और किम जोंग उन का गद्दार करार दे दिया जाता है। गवर्नमेंट सबसे पहले तो इससे इसका घर छीन लेती है और फिर इसे जॉब भी ले ली जाती है। इसके बाद उसे इलेक्शन खत्म होने तक अंडर सर्वेलेंस रखा जाता है। जब इलेक्शंस खत्म हो जाते हैं तो इसके बाद इसे अरेस्ट करके या तो कत्ल कर दिया जाता है या फिर सारी जिंदगी के लिए जेल भेज देते हैं, जहां इसकी नस्लें भी किम जोंग उन को वोट ना देने की सजा भुगतती हैं।